Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Pritika engineering components IPO में कल ये आईपीओ ओपन हो रहा है और आज के इस वीडियो में इसका कंप्लीट एनालिसिस करेंगे। मतलब इस आईपीओ में किस तरह से बिजनेस मॉडल में काम करती है, फाइनेंशियल्स क्या है, डेट्स वगैरह क्या है, आज के इस वीडियो में इन सभी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। इसमें अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं, और अगर यहाँ पे डेट क्या है और प्राइस क्या रखी गई है, तो आज के इस वीडियो में हम लोग इन सभी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, हम लोग आ चुके हैं प्रीतिका इंजीनियर्स आईपीओ पे। यहाँ पे देख सकते हैं प्रीतिका इंजीनियर्स कंपोनेंट्स लिमिटेड जो है, ये मतलब कि कंपनी जो का जो बिजनेस करती है, ये बिजनेस करती है प्रिसीशन मशीन कंपोनेंट्स का जो है सो मैन्युफैक्चर करती है, जो कि प्राइमरीली यूज़ होता है ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में, स्पेशली ट्रैक्टर्स, ट्रक्स और अदर कॉमर्शियल व्हीकल्स में यूज़ होती है। और कंपनी जो है यहाँ पे वेरियस मतलब तरह तरह के ट्रैक्टर्स और ऑटोमोबाइल कंपोनेंट्स को जैसे end covers, covered stick, sealed brakes और differential cases, cover hydraulic lifts, cover transaxle, front wheel hubs, wheel fly wheel housing, rear axle casting जैसी चीज़ों को जो है कंपनी यहाँ पे कंपोनेंट्स को जो है सो मैन्युफैक्चर करती है। प्रीतिका इंजीनियर्स मैन्युफैक्चरर जो है यहाँ पे लगभग ये भी जो है सो यहाँ मैन्युफैक्चर करती है कस्टमाइज्ड प्रोडक्ट्स का ट्रैक्टर के लिए और कमर्शियल व्हीकल्स के लिए और अदर कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट जैसे चीज़ों के लिए सो कस्टमाइज्ड प्रोडक्ट्स को जो है सो यहाँ मैन्युफैक्चर करती है, जो कि ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स को जो है सो यहाँ पे सप्लाई करता है डायरेक्टली कंपनी से। जो है सो ये कंपनी ग्रुप कंपनी जो है उसमें जो है सो डायरेक्टली ये सप्लाई करती है। और कंपनी यहाँ पे लगभग जो है सो अगर देखा जाए तो एक अच्छी बात यह है कि कंपनी पिछले इससे पहले जो है कैलकाटा स्टॉक एक्सचेंज में जो है सो लिस्टेड थी और यही चीज़ जो है सो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में भी जो है सो लिस्टेड थी। ये कंपनी जो है सो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और कैलकाटा स्टॉक एक्सचेंज दोनों में लिस्टेड थी, जो कि 2015 से के टाइम में जो है यहाँ पे लिस्टेड थी। अब कम इसके जो कम लोकेशन है, मैन्युफैक्चरिंग लोकेशन यूनिट, ये पंजाब में है। अगर देखा जाए तो ट्रैक्टर्स के मामले में पंजाब के लोकेशन बहुत ही बेहतरीन है। और कंपनी के क्लाइंट्स जो है बहुत ही बड़े बड़े कंपनीज़ के क्लाइंट्स हैं, जैसे अशोक लीलैंड है, आइचर, फिर महिंद्रा मोटर्स, फिर हो गए यहाँ पे टेफ, स्वराज और ऐसे ही बड़ी बड़ी कंपनीज जो है कंपनी के क्लाइंट्स है। तो ये एक बहुत ही अच्छी खबर है, बहुत ही अच्छी बात है यहाँ पे कंपनी के लिए कि अब तक जो है यहाँ पे देखा जाए तो पॉजिटिव पॉइंट ही निकल के आ रहा है। अगर हम यहाँ पे इसके रेवेन्यूज़ की बात करें 22 में, तो यहाँ पे कंपनी का जो रेवेन्यू 57 करोड़ के आसपास की रेवेन्यूज़ देखने को मिल रहा है। और प्रीतिका इंजीनियरिंग कंपोनेंट्स लिमिटेड जो है ये होली सब्सिडियरी कंपनी है किसकी, तो प्रीतिका ऑटो इंडस्ट्रीज लिमिटेड की ये एक सब्सिडियरी कंपनी है। अगर हम यहाँ पे इसके स्ट्रेंथ की बात करेंगे, कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ का, तो क्वालिटी स्टैंडर्ड कंपनी प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करती है। एक्सपीरियंस्ड और प्रोफेशनल मैनेजमेंट टीम है कंपनी के पास। वाइड रेंज की वाइड प्रोडक्ट रेंज भी बनाती है और प्रोडक्ट सेगमेंट भी बनाता है बहुत ही अच्छे।
बात है लेगेसी बिजनेस प्रोसेस और मैनेजमेंट बना के रखी है, मतलब अपना बिजनेस प्रोसेस और मैनेजमेंट जो है ये लेगेसी बना के रखी है। Strong and experienced R and D team है कंपनी, मतलब कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट टीम जो है बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। तो कंपनी का अब तक देखा जाए तो बहुत ही यहाँ पे सिर्फ पॉजिटिव पॉइंट ही निकल के आ रही है। बिजनेस मॉडल में कंपनी बहुत ही बेहतरीन काम कर रही है। अगर हम इसके फिनेंशियल्स की बात करेंगे गाइस तो यहाँ पे कंपनी के जो फिनेंशियल्स अगर देखिएगा एसेट्स में तो 41 करोड़ का था फिनेंशियल ईयर 20 में, लेकिन उसके बाद यहाँ पे एसेट्स जो है लगातार इंक्रीज कर रही है 55 करोड़ फिर 71 करोड़ का, जो कि देख सकते हैं लगातार एसेट्स इंक्रीज किया। और अगर सितंबर क्वार्टर की बात करेंगे तो यहाँ पे 81 करोड़ का एसेट्स था, जो कि यहाँ पे मतलब कह सकते हैं रिसेंटली भी जो है सो बहुत ही अच्छी रिजल्ट दी है कंपनी ने। रेवेन्यूज़ यहाँ पे 21 करोड़ का है, जो कि देखा जाए तो फिनेंशियल ईयर 20 का, का यहाँ पे रेवेन्यूज़ है, जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेवेन्यू ग्रोथ हुआ। उसके बाद यहाँ पे रेवेन्यूज़ जो है सो थोड़ा अच्छी खासी इंक्रीज करी 32 करोड़ फिर 57 करोड़, मतलब यहाँ पे देख सकते हैं दो फिनेंशियल ईयर में कंपनी ने यहाँ पे डबल से भी ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करती हुई नजर आ रही है। और सितंबर 22 क्वार्टर में अगर देखिएगा तो 43 करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है यहाँ पे देखा जाए तो एक्सपेंसेस ज़्यादा हो रही थी फिनेंशियल ईयर 20 में, जिसके कारण प्रॉफिट्स में उतना अच्छा ग्रोथ नहीं आया था, 13 लैक्स का ही सिर्फ प्रॉफिट था। लेकिन उसके बाद कंपनी यहाँ पे देख सकते हैं 38 लैक्स का प्रॉफिट है, फिर से 3 डिजिट में कंपनी ने प्रॉफिट किया और 5.4 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। उसके बाद भी यहाँ पे सितंबर 22 क्वार्टर में 1.8 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। नेटवर्थ भी यहाँ पे 5.3 करोड़ का था, जो कि यहाँ पे बहुत ही शानदार इंक्रीज करी और लगभग 3 टाइम्स यहाँ पे इंक्रीज हुआ है सिर्फ दो फिनेंशियल ईयर में। अगर हम यहाँ पे देखा जाए तो इसकी जो सितंबर क्वार्टर की जो यहाँ पे नेटवर्थ है 18 करोड़ के आसपास देखने को मिल रही है। डेट कंपनी का यहाँ पर देखिए निगेटिव पॉइंट ये है कि कंपनी पे डेट बहुत ज़्यादा है। अगर देखा जाए तो 20 में फिनेंशियल ईयर 20 में 20 करोड़ का डेट था, लेकिन उसके बाद डेट्स जो है बहुत ज़्यादा इंक्रीज किया है, 25 करोड़ का 22 में देखने को मिला और अभी रिसेंटली जो है यहाँ पे 31 करोड़ का डेट है, बहुत ज़्यादा डेट है। लेकिन फिर भी अगर देखा जाए तो कंपनी ने जिस तरह से परफॉर्मेंस कर रही है इसके अकॉर्डिंग कंपनी को डेट भी लेना ज़रूरी है, क्योंकि अगर डेट नहीं लेगी तो कंपनी मार्केट में सस्टेन नहीं कर पाएगी। वो इसलिए क्योंकि कंपनी का अगर देखिएगा कोई भी छोटी कंपनी होती है तो उसको ग्रोथ करने के लिए फंडिंग वगैरह चाहिए, फंडिंग चाहिए होती है। अब फंडिंग के लिए कंपनी या तो लोन लेगी, या तो अपने शेयर को गिरवी रखेगी, या तो कंपनी मार्केट से पैसा उठाएगी। तो इस तरह से कंपनी को अभी अगर देखा जाए तो इससे पहले कंपनी कैलकाटा स्टॉक एक्सचेंज में और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में भी लिस्टेड थी। तो उसके बाद यहाँ पे देखा जाए तो कंपनी जो है सो सस्टेन करने के लिए लोन वगैरह लेती हुई नज़र आ रही है। तो इस वजह से कंपनी लोन लिया। तो ये उतना कुछ खास मतलब कि देखा जाए तो उतना कुछ ज़्यादा रिस्की तो नहीं लग रहा है मुझे, लेकिन फिर भी गाइस थोड़ा सा तो रिस्की कह सकते हैं कि कंपनी पे डेट्स है। लेकिन इसी चीज़ के लिए अगर देखिएगा तो हम इसे कॉर्पोरेट एक्शन की बात करें, कॉर्पोरेट ये सॉरी फ्रेंड्स ऑब्जेक्ट की बात करें तो कंपनी का यहाँ पे अगर देखें तो इसका जो सब्सिडरी कंपनी है Pritika Engineering कंपोनेंट्स का मीता कास्टिंग्स लिमिटेड, तो इसके लिए जो है सो कंपनी एक नया सेटअप जो है सो नई यूनिट का जो है सो सेटअप करने के लिए इन्वेस्टमेंट्स करना चाहती है।
तो ये एक अच्छी बात है कंपनी आप मतलब कि बिजनेस एक्सपेंशन बहुत करना चाह रही है, इसके लिए कंपनी को फंडिंग चाहिए। और साथ में यहाँ पे जनरल कॉर्पोरेट पर्पज़ के लिए, sorry guys, general corporate purpose के लिए भी आईपीओ ला रही है। और देखा जाए तो कंपनी अभी तक तो बहुत ही अच्छी शानदार कंपनी का परफॉर्मेंस देखने को मिला है। अगर हम इसके डिटेल्स की और थोड़ा सा और बात करें, डेट्स वगैरह की बात करें, टेंटेटिव, टेंटेटिव डेट्स जो है उसकी अगर हम लोग बात करें तो गाइज ये जो आईपीओ है 25 नवंबर को ओपन हो रहा है, मतलब कल के दिन ये ओपन हो रही है और 30 नवंबर को ये क्लोज हो जाएगी। अगर देखा जाए तो 25 तारीख को ओपन हो रहा है, सत्ताईस सॉरी पच्चीस अट्ठाईस उनतीस तीस, मतलब चार दिन ये आईपीओ ओपन रहेगी। टेन रुपीज़ का फेस वैल्यू रखा गया, ट्वेंटी नाइन रुपीज़ का पर शेयर का यह प्राइस बैंड रखा गया, फोर थाउजेंड शेयर्स की लॉट साइज़ है, नाइन पॉइंट फोर टू करोड़ का गाइस एस एम ई आईपीओ तो इसलिए बहुत छोटी आईपीओ है। फ्रेश इशू किया जा रहा है, फिक्स्ड प्राइस इशू आईपीओ, और ये जो है सो S N E sorry N S E S M E में लिस्टेड हो रही है। फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का यहाँ पे ऑफर दिया गया एन आई आई और रिटेल को। इसके जो मार्केट मेकर है S M C global securities limited है। अगर हम यहाँ पे इसके अलॉटमेंट की बात करें, पाँच नवंबर का अलॉटमेंट डेट रखा गया है, छः नवंबर को रिफंड्स इनिशिएट किया, सॉरी पाँच दिसंबर को अलॉटमेंट डेट रखा गया, छः दिसंबर को रिफंड्स इनिशिएट किया जाएगा, सात दिसंबर को शेयर्स डीमैट अकाउंट में क्रेडिट होंगे और आठ दिसंबर को लिस्टिंग डेट रखा गया। अमाउंट जो है एक लाख सोलह हज़ार रुपये का मिनिमम अमाउंट पे करना होगा और जिसमें फोर थाउजेंड शेयर्स होंगे जो कि ये लॉट साइज़ है। अगर हम यहाँ प्रोमोटर होल्डिंग की बात करें तो हंड्रेड परसेंट की होल्डिंग सभी देखने को मिल रही है, प्री इशू और पोस्ट इशू भी डिसाइड नहीं किया गया। लेकिन जिस तरह की ये आईपीओ है, जितना इशू साइज़ है, मेरे अकॉर्डिंग ये जो है सो अराउंड twenty five to thirty percent की कंपनी जो है सो स्टेक को अपना फ्रेश इशू कर रही है, स्टेक सेल कर रही है। अगर हम बात करें इस आईपीओ में तो गाइस ये आईपीओ जो है अब तक का 23 के अर्निंग्स के अकॉर्डिंग कंपनी का जो प्राइस है बहुत ही शानदार प्राइस है और इसलिए इसका मार्जिन भी जो है सो बहुत ही अच्छा देखने, थोड़ा सा कंसर्न देखने को मिल रहा है। मार्जिन उतना कुछ खास देखने को नहीं मिला, जैसा भी मैंने कहा प्रॉफिट उतना कुछ खास देखने को नहीं मिला, एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा और ये ये थोड़ा सा एक कंसर्न रेज कर रही है। लेकिन फिर भी कंपनी जो है सो बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस देखने को मिला। इसलिए अगर अभी के अकॉर्डिंग अगर आप लोग इसमें इन्वेस्टमेंट करने का सोच रहे हैं तो गाइज आप लोग इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बट अगर मैं कहूँगा तो मेरे अकॉर्डिंग आप लोग इसमें आखिरी के दिन में इन्वेस्टमेंट कीजिए, क्योंकि गाइज मैं भी इस आईपीओ में इन्वेस्टमेंट करने वाला हूँ जो कि आखिरी के दिन में ही इन्वेस्टमेंट करूँगा। अभी इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करूँगा। तीस तारीख जो कि तीस नवंबर है, तीस नवंबर का ही दिन में मैं इन्वेस्टमेंट करने का प्लान करता हूँ, क्योंकि कोई भी आईपीओ में अप्लाई करता हूँ तो वो आखिरी के दिन में ही अप्लाई करता हूँ, जिससे मुझे एक आइडिया मिल जाती है कि इसका ट्रैक रिकॉर्ड अब तक कैसा देखने को मिला है। तो गाइस इसलिए आप लोग भी आखिरी के दिन में ही अप्लाई कीजिए तो ही बेटर रहेगा।
और मैं गाइस इस आईपीओ पे और बहुत सारी वीडियोस जैसे जब भी कोई अपडेट आती रहेगी gmp पे या फिर सब्सक्रिप्शन पे, मैं इस पर रेगुलर वीडियो अपलोड करता रहूँगा, आप लोग को बताता रहूँगा कि कंपनी कैसा परफॉर्मेंस दे रही है। और अगर हम बात करें इस आईपीओ की, आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं गाइस तो Zerodha का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब Zerodha का अकाउंट अगर आपके पास नहीं है तो आप ओपन कर लीजिए और उससे आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि Zerodha में सभी S M E I P O आप अप्लाई, कोई भी S M E I P O आप अप्लाई कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.